पाकिस्तानी किर्केटर शोईब मलीक और टैनिस स्टार सानिया मिर्जा का 14 साल पुराना रिष्टा तूट गया है दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं शोईब ने पाकिस्तानी अभी नेत्री सना जावेद को अपना जीवन साथी चुना है शोईब मलीक की ये तीसरी शादी है सानिया की हालिया इंस्टाग्राम पोस्ट के बाद से ही एक कयास लगाए जा रहे थे कि शोईब के साथ उनका रिष्टा अब ज़्यादा दिन नहीं रहने वाला है वैसे सानिया मिर्जा अपनी पर्सनल लाइफ में पहले भी मुश्किलों का सामना कर चुकी है दरसल शोई मलीक के साथ शादी से पहले सानिया की सगाई सोहराब मिर्जा से हुई थी जो कि उनके बचपन के दोस्त थे 10 जुलाई साल 2009 को सोहराब और सानिया की धूमधाम से सगाई हुई थी हैदरबाद की बेकरी बिजनसमेन के बेटे सोहराब तब MBA की पढ़ाई कर रहे थे दोनों परिवारों में पुरानी दोस्ती थी और सानिया काफी समय से सोहराब को जानती थी सानिया और सोहराब ने सेंट मेरी कोलेज में साथ पढ़ा ही की थी हाला कि सानिया सोहराब का ये रिष्टा आगे नहीं बढ़ पाया दोनों की सगाई लगबग 6 महीने बाद जनवरी साल 2010 में तूट गई थी दोस्ती को रिष्टेदारी में बदलने की कोशिस किस वज़े से थम गई ये बात उस वक्त किसी को समझ नहीं आई कहा गया है कि सोहराब सानिया ने आपसी सहमती से रिष्टा तोड़ने का फैसला किया था सोहराब से सगाई तूटने के बाद लगबग 3 महीने बाद ही सानिया मिर्जा ने शौइब मलिक के साथ शादी कर ली शौइब मलिक और सानिया की शादी 12 एप्रेल साल 2010 को एक पारंप्रिक समारों में हुई थी ये शादी हैदराबाद में हुई सानिया और शौइब की पहली मुलाकाज साल 2003 में हुई थी हाला कि दोनों के बीच बादची साल 2009 में शुरू ही जब दोनों होबाट में एक दूसरे से मिले थे वो बादची दिरे दिरे प्यार में तबदिल हो गई शौइब मलिक से शादी करने को लेकर सानिय मिर्जा को देश भर में विरोध का सामना भी करना पड़ा था शौइब से शादी के आट साल बाद यानि Ferrya साल 2018 में सानिया बेटे इजहान मिर्जा मलिक का जन्म हुआ था इजहान अब 5 साल के हो चुके हैं और वो अपनी मा के साथ ही रहते हैं जानिया मिर्जा ने पिछले साल टैनिस से सन्यास ले लिया था सानिया मिर्जा और उनके पती शौइब मली के बीच पिछले कुछ दिनों से तलाक को लेकर कई अफवाएं सामने आई थी सानिया का एक पोश्ट हाल फिलहाल में काफी चर्चाओं में रहा था जहां उन्होंने लिखा था कि शादी और तलाक दोनों कठीन है इससे पहले शॉयब ने करीब एक साल पहले ही कहा था कि हर शादी में उतार चड़ाओ आता है सानिया मिर्जा और शॉयब मलिक पिछले कुछ महिनों से एक दूसरे के साथ में नहीं दिखाई दिये सानिया मिर्जा ग्रेंड डबल्स में छे बार चैंपियन रह चुकी है सानिया ने डबल्स में जो छे ग्रेंड स्लैम खिताब जीते हैं उसमें तीन मिक्स डबल्स और इतने ही वुमेंस डबल्स खिताब शामिल रहे। उन्होंने अपना आखरी ग्रेंट स्लैम साल 2016 में उस्ट्रेलियन ओपन का महिला डबल्स खिताब जीत कर हासिल किया था। इसमें लीडरोल निभाने के बाद सना को पहचान मिली। सना जावेद को सामाजी कनाटक रुसवाई और डंक के लिए प्रशन सा मिल चुकी है। इसके अलावा सना कई म्यूजिक वीडियो में भी काम कर चुकी है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे है पंजाब क इसरी नवोदे टाइम्स के साथ।